नमस्कार दोस्तों, ms excel के आज के ट्यूटोरियल वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक बहुत ही बेसिक सी चीज़ सीखने वाले हैं और ये आपके डेली यूज़ में बहुत काम आती है। जब आप excel पर काम करते हैं तो इसमें बहुत लंबे चौड़े फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन ये आपको डेली का जो काम करते हैं, कोई लिस्टिंग करते हैं जहाँ पर नंबर का काम होता है, जहाँ पर आपका अल्फ़ाबेटिकल कुछ लिस्ट बनानी होती है, वहाँ पर इस तरह का फार्मूला बहुत काम आने वाला है। तो हमारे पास एक लिस्ट है और ये लिस्ट आप देख रहे हैं, इस लिस्ट में कुछ नाम यहाँ पर हमने लिख रखे हैं और इस लिस्ट में कुछ कमी है। कमी क्या है, यहाँ पर हमने नाम एकदम करेक्ट लिख रखा है, लेकिन यहाँ पर कैपिटल लेटर में है, यहाँ पर कैपिटल स्मॉल दोनों, यहाँ पर भी कैपिटल स्मॉल, ये कैपिटल में, ये स्मॉल में, इस तरह से सारा कुछ मिक्सचर है। मान लीजिए एक तरीके से खिचड़ी बनी हुई है यहाँ पर, और ये कैपिटल और स्मॉल लेटर की। तो अभी कभी ये कैसे होता है, कभी मान लीजिए हम फटाफट कोई काम करते हैं तो कुछ स्मॉल में टाइप कर दिया, और कभी जल्दबाजी में हम कुछ और काम कर रहे हैं तो उसमें कैपिटल या कैप्स लॉक ऑन है तो हमने फटाफट लिखा तो कैपिटल में कुछ नंबर्स हो गए, कुछ गलती से हमारे पास स्पीड मेंटेन करने के लिए कुछ और हमारे पास एरर इस तरह से आ गया। तो ये सारी चीज़ें कई बार हो जाती हैं काम में। और एक ये तो छोटी सी लिस्ट है, लेकिन आपके पास कभी-कभी बहुत लंबी लिस्ट होती है जिस पर आपने काम करना होता है। तो इस लिस्ट में अगर आपने यहाँ पर मैनुअली अगर आप इसको करेक्शन करेंगे तो आपको बहुत टाइम लगने वाला है। तो इसको हम एक इसको हम upper case में या फिर लोअर केस में किस तरह से चेंज कर सकते हैं एक फॉर्मूले की मदद से, आज का वीडियो इसी विषय पर होने वाला है। तो देखिए, इसको मान लीजिए हमें कैपिटल लेटर में करना है, सारा कुछ कैप्स करना है, तो हम क्या करेंगे। इसके लिए आपको formula आपको मालूम है कि formula लगाने के लिए सबसे पहले बराबर का निशान लगाना होगा। उसके पास आपको देखना होगा कि कौन सी सेल है जिसका आपको जो या जो भी कॉलम है कि जिसको आपको चेंज करना है upper case में या लोअर केस में, तो उसको ध्यान देना। यहाँ बस आप बराबर का निशान लगाया और हमें ये सारी लेटर्स को या सारे जो नाम हैं उनको हमें कैपिटल लेटर में करना है, यानी upper case में करना है। तो हमें यहाँ पर अपर टाइप करना होगा, यू डबल पी. नीचे देखिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर ये लिख कर आ जाएगा U double P E R. तो इस तरह से आप देख कर नाम यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। अपर आ गया। अब यहाँ पर आपने ब्रैकेट स्मॉल स्टार्ट कर देना है और यहाँ पर जो भी आपने सेल या जो भी कॉलम लेना है उस कॉलम का जो नेम आपका है वो ले लीजिए। सिलेक्ट क्लिक करते ही वो आपको ए वन, जैसे ए कॉलम है, वन सेल इसका रो है, तो वो सेल सिलेक्ट हो गई ए वन। अब यहाँ पर आप ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए और जैसे ही अब आप एंटर मारेंगे तो ये देखिए कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपको दिखाता हूँ, देखिए एंटर मारना हूँ मैं, ये एंटर हमने यहाँ पर मारा और ये सारा कुछ कैपिटल लेटर में आ गया। ये देखिए कविता हमने स्मॉल में लिखा था, यहाँ पर हमने कैपिटल कर दिया। अब हम इसको पकड़ कर यहाँ से जब हम ड्रैग करके नीचे ले जाएंगे, खींचेंगे, तो ये सारे लेटर हमारे कैपिटल में कन्वर्ट हो जाएंगे।
अभी इसी को हमें अगर यहाँ पर स्मॉल में कन्वर्ट करना है तो या लोअर केस में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, हमेशा की तरह जैसा कि अभी हमने देखा फॉर्मूले के लिए हमें यहाँ पर कैपिटल लेट ओ सॉरी बराबर का निशान लगाना है और यहाँ पर हमें लोअर लिखना है, एल ओ डब्ल्यू ई अपने आप आ गया, ई आर और लिख दीजिए, लोअर हो गया। ब्रैकेट शुरू कर दीजिए। शुरू करने के बाद यहाँ आपने इसी लिस्ट पर हमें काम करना है जिस पर हमें स्मॉल करना है, तो क्लिक कर दिया और ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर मारेंगे तो ये सारा लोअर केस में कन्वर्ट हो गया और यहाँ खींच देंगे इसको पकड़ के तो सारे केस यहाँ पर लोअर हो गए। इस तरह से आप कैपिटल और लोअर में काम कर सकते हैं। मान लीजिए ये लिस्ट आपने यहाँ से कॉपी कर ली और आपने कहीं और पेस्ट करनी, मान लीजिए आप किसी दूसरी शीट शीट पर काम कर रहे हैं और वहाँ आपने पेस्ट करनी, तो आपने यहाँ पर जब पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर पेस्ट होने पर आपको कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि यहाँ पर फॉर्मूला लगा हुआ है और आपने वैसे ही यहाँ पर पेस्ट कर दिया तो इसलिए आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा। यहाँ पर हम दोबारा से एक काम करेंगे, हम इसको कॉपी करेंगे। अब इसको आपने पेस्ट कैसे करना है, जब किसी वैल्यू पर फॉर्मूला लगा होता है तो उसको आप कैसे पेस्ट करते हैं किसी दूसरी शीट पर या उसी शीट पर किसी नई रो में, नए कॉलम में, वो हम देख लेते हैं। इसको यहाँ से आपने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ आपने पेस्ट करना है तो यहाँ जाकर राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके हमें यहाँ पर पेस्ट स्पेशल करना है। पेस्ट स्पेशल पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक पॉपअप दिखाई दे जाएगा। अब यहाँ पर आपने यहाँ नीचे देखेंगे बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शन दे रखे हैं जिनमें हमें वैल्यू पर क्लिक कर देना है। वैल्यू पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो यहाँ पर ये वैल्यू आ जाएगी आपकी। अब फॉर्मूला यहाँ पर नहीं रहा और सिंपली आप इस वैल्यू को कहीं पर भी पेस्ट कर सकते हैं। इस तरह से कहीं पर आप कोई नंबर के साथ काम कर रहे हैं और उसमें भी अगर कोई फॉर्मूला लगा हुआ है तो उस फॉर्मूले को भी आप ठीक इसी तरह से पेस्ट कर पाएंगे और वैल्यू के साथ पेस्ट कर पाएंगे। अब हम एक चीज़ और सीख लेते हैं आज के वीडियो में। मान लीजिए आपका पास कोई नंबर है, ठीक है, two three four five six four eight three six four six three five three nine four eight five, ये नंबर हैं और इसको हम नाइन से डिवाइड कर देते हैं मान लीजिए, और यहाँ पर हम एक फार्मूला लगा देते हैं इससे डिवाइड करने का और यहाँ हमने इसको पेस्ट कर दिया तो ये हमारे पास फार्मूला आ गया। इसको एक बार कॉपी कर लेते हैं और यहीं पर इसको हम पेस्ट कर देते हैं, पेस्ट स्पेशल वैल्यू और ओके। तो ये हमारे पास हो गया। अब हम क्या कर रहे हैं, इसमें आप देखेंगे पॉइंट के बाद यहाँ पर तीन वैल्यू तक यहाँ पर दो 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 आठ आठ नौ दो दो दो, हम चाहते हैं इसकी राउंड वैल्यू आ जाए। अगर आप इनको दो नंबर तक आप चाहते हैं तो फॉर्मेट सेल में जाइए और यहाँ नंबर में जाइए, यहाँ डेसिमल प्लेस दे रखा है, यहाँ दो क्लिक कर दीजिए, ओके करेंगे तो डेसिमल के बाद यहाँ पर दो वैल्यू रह जाएंगी, दो नंबर रह जाएंगे। अब इसके बाद अगर आप फिर भी ये चाहते हैं कि ये सारी जो वैल्यू है इसमें ये दो दो भी ना रहें और ये roundoff में हो जाए, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए एक formula लगा लेते हैं हम। यहाँ पर सेम की सेम वैसे ही बराबर का निशान लगाया और यहाँ पर हमने टाइप करना है राउंड। तो राउंड टाइप करेंगे तो राउंड टाइप करते ही यहाँ पर आप देखिए, सॉरी, तो राउंड टाइप करते ही यहाँ पर देखिए formula लिख के आ गया, यहाँ पर नंबर कॉमा नंबर डिजिट। तो यहाँ पर हमने ये हमें चेंज करना है, इस पर हमने क्लिक कर दिया, कॉमा लगा दीजिए और कॉमा लगा के नम डिजिट में आप सिंपली ज़ीरो, मतलब हम यहाँ पर हमें क्या वैल्यू देनी है तो हमें ज़ीरो देना है। ज़ीरो लगा के ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर कर दीजिए। एंटर करते ही देखिए यहाँ पर आपकी जो वैल्यू है वो roundoff हो गई। यहाँ दशमलव के बाद फाइव से कम वैल्यू है तो इसलिए यहाँ पर सिक्स ही रहा, लेकिन यहाँ पॉइंट के बाद एट है, फाइव से ज़्यादा वैल्यू है तो यहाँ पर फोर होना चाहिए। आइए हम इसको पेस्ट करके एक बार देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये फाइव फोर ज़ीरो फोर हो गया, ज़ीरो ज़ीरो ले लिया, इसी तरह से ये कर दिया इसने। और यहाँ पर मान लीजिए हम इसको एक बार प्लस कर देते हैं तो ये देखिए प्लस में वैल्यू ये आ गई। यहाँ पर इसको प्लस करते हैं तो देखिए यहाँ पर प्लस में वैल्यू इसने roundoff करके ज़ीरो दशमलव तीन तीन को हटा के यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो ले आया। तो ये भी आपके बहुत काम का है जब आप कोई नंबरिंग के साथ काम करते हैं, कहीं पर कुछ अपना कुछ स्टॉक मेंटेन करते हैं, कोई इन्वेंट्री मेंटेन करते हैं और वहाँ पर जब आप इस तरह की कोई कैलकुलेशन करते हैं, दशमलव में जब वैल्यू होती है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, डिफरेंस बहुत ज़्यादा कई बार आ जाता है। GST फाइल करते हैं या आईटीआर फाइल करते हैं तो वहाँ पर भी आप इस तरह से इसको roundoff में ले सकते हैं। roundoff करने पर आपके जो वैल्यू में जो डिफरेंस है वो बहुत कम आएगा या ना के बराबर आएगा और आपके जो कैलकुलेशन है वो भी गलत नहीं होगी। तो ये दोनों चीज़ें अपर और लोअर केस वाली और ये दशमलव के बाद roundoff वाली, ये दोनों चीज़ें आपके डेली यूज़ में बहुत काम किए हैं, इसलिए दोनों चीज़ें मैंने आपको आज यहाँ अपने आज के वीडियो में आपको बता दी। अगले वीडियो में कुछ नया सीखेंगे। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।